तो गुड आफटर नमस्कार वेलकम टू जती नोटो हिल दोस्तों उम्मिद करता हूं सभी हैपी होंगे हैल्दी होंगे लगभग तीन हपते के बाद मैं व्लोग डाल रहा हूं वाई गरमी बहुत जाए थी गरमी तो अभी भी है लेकिन अब व्लोग कंटिन्यू आएंगे तो आज हम जो व्लोग शूट कर रहे हैं वो है क्रेटा की टैंक टू टैंक माइलेज डीजल वेरियंट की जो की 15 सिसी का इंजन है 2020 क्रेटा की माइलेज शो करेंगे और यह हाईवे की माइलेज होगी और हम आपको इसकी सारी स्पीड कितनी थी क्रूज कंट्रोल बे था य हम यह भी बताएंगे कि मीटर में एवरेज कितनी शो हो रही है और एक्च्वल में एवरेज कितनी है तो उसका डिफ्रेंस का भी पता चल जाएगा चलिए पहले टैंक फूल करवाते हैं चलते हैं तो दोस्तों टैंक हमने फूल करवा लिया है माइलेज और किलोमेटर 00 है और 5984 किलोमेटर गाड़ी चल चुकी है यह डीजल वेरियंट है 2020 क्रेटा 1500 CC का इंजन तो जरनी शहर से स्टार्ट होती है सौनीपत से सौनीपत से मुर्थल तक का जो डिफ्रेंस है वो पांच किलोमेटर का है लेकिन हमारे घर से तकरीबन मोग किलोमेटर दूर था तो तक अलब गाड़ी हमारी 40 या 50 या 20, 20 से 50 के बीच में ही चली उसके बाद हम NH1 बे पहुज जाते हैं जी हम मुर्थल को प्रोज करने के बाद या मुर्थल पहुजने बाद हम नैशनल हाईवे 1 स्टार्ट हो जाता है यहां से हमारी जरनी 175 से 117 से 180 किलोमेटर दूर अंबाला में अंबाला तक है रोड की बात करें तो सौनी मुर्थल से ले तक पाने पत का रोड हाला कि एट लैन है लेकिन दो जनिया अंडर कस्ट्रक्शन चल रहा है और साथ में एक टॉल टेक्स भी आता है तो वहां पर भी हलका फुलका जाम लग जाता है मतलब गाड़ी जाती जी हां हमने जो एवरेश थी वह 80-90 के बीचे मेंटेन करके रखी दिये देखिए 38 किलोमेटर गाड़ी चल चुकी है और अभी जो अकोर्डिंग टो मीटर 15.4 की माइलेश गाड़ी शोव कर रही है जी हां लास्ट में आपको मीटर और एक्चुल जो माइलेश आती ह है उसका भी डिफ्रेंस आपको बताएंगे लोंग ट्रिप में यार अगर रोड अच्छे हों हाईवे अच्छे हों तो मजाई अलग होता है हमने यहां पर फूब इंज्वाए किया इस रोड ट्रिप को क्योंकि गाड़ी में ना जो इंजन की नवाइस थी वह ना के मेंटर गाड़ी जल चुकी है और ठारा पॉइंट तीन की माइलेश शो कर रहा है मीटर और आप देख सकते हो कि हमने स्पीड सिर्फ असी और नबबे के बीच ही रखी है यह एक गुड माइलेश निकानले का तरीका होता है हाईवे पर आप असी से नबबे के बीच में चल दोस्तों हमारी घड़ी फुल्ली लॉड़ेट थी मतलब मतलब पांस से चे मेंबर इसमें बैठे हुए थे यानि फूल फैमली थी इसमें दो बारावर्टेक चिकजब्ण में हमें कोई अमई यह प्रॉऽ्ब्लम नहीं आ रहे थी कि भी हमें फीड चोटा करना पड़ता है ऐसा बिलकुल भी नहीं था अराम से हम ओर टेक कर रहे थे हाला कि यह проблем पेटरॉल की गाड़ियों में ज्यादा होती है टीजल में नहीं होती है रेर ही होता है दूस्तों हाइवेई पे क्रेट्टा को चलाने का मज़ा अलगी है रला कि इससे पहले में क्या शैलटोस को चला चुका हो यह लेकिन क्रेट का मज़ा यह अलग है सेम है क्रिटल सेल्टोस में दोनों लेगिन थोड़ी सी ये सेल्टोस से ऊपर है चलाने में हाला कि दोनों सेर्ख प्लेटफॉर्म पर है हम अपनी जर्णी पर पोजने ही वाले हैं जहां मारा स्टॉप है और 162.4 किलोमेटर हम गाड़ी चला चुके हैं दोस्तों और 21.3 की माइलेच गाड़ी यानी मीटर शो कर रहा है क्योंकि जैसे आप हाइवेट पर गाड़ी चलाते जाओगे वैसे वैसे आवरेज बढ़ते जाएगी हम अपने स्टॉप पर पहुच नहीं वाले दोस्तों कि शो कर रहा है वह 21 की शो कर रहा था बाकी रात को अंदेरा हो गया था हम रात को रिटन अपने सीटी के ओँव चलते हैं और रात को न दोस्तों थोड़ा थोड़ा ट्रैफिक एंच वन पर बढ़ जाता है क्योंकि रात को ट्रख बहुत जब चलते हैं इसी रिजिन से थो जिस तरह की हम जाती वक्त मेंटेन करके चल रहे थे यानि ब्रेक लग रहे थे तिन सो दोस्तों घर हम पोच चुके हैं 337.4 किलोंपर गाड़ी चली है और लीटर में 21.6 की एवरेश शोग कर रही है तो टैंक फुल करवा दिया दोस्तों हमने नेक्स डे मॉर्निंग में कि रात काफी हो चुकी थी और सोला पॉइंट त्राणवे का इसमें डीजल आया है तो जैसे आपने मीटर में देखा यह जरनी थी वह थी 337.4 किलोंपर की और सोला पॉइंट तिराणवे लीटर जो है फ्यूल आया है तो उसे हिसाब से भाई यह मालेज निकल रही है 19.92 की जी हां लगबग 20 किलोमेटर की अवरेज निकली है और मीटर में जो शो हो रही थी वह 21.6 की तो लगबग यह मालो आप डेड़ किलोमेटर का डिफेंस आया है इसमें थोड़ी बहुते सीटी में भी गाड़ी चली थी तो और वरल देखा जाए तो 20 की मालेज है कंपनी किसी कलेम करती है लेगिन मैं मानते है मालेज काफी अच्छी है क्योंकि अभी 10,000 वाली सर्विस भी नहीं हुई है तो उमी